नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है GURUJI WORLD EXAM STUDY PLATFORM में। This is Dheeraj Dwivedi from GURUJI WORLD. उम्मीद है आप और आपका परिवार बेहतर और उम्दा होगा। दोस्तों, आप पढ़ाई भी बेहतरीन तरीके से कर रहे होंगे। आपकी बेहद ज़्यादा डिमांड पर आज लेकर आ गया हूँ ए टू जेड। दूसरी वीडियो नहीं देखनी पड़ेगी ज्योग्राफी की। अगर हम बात करें मैप, मैप क्या होता है, क्या कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चंस होते हैं, हर बहन, हर भाई, हर गृहिणी ने अगर ये वीडियो देख ली एग्जाम के पहले, CTET and TET special video है, कैसे कैसे क्वेश्चंस बनते हैं, 8 से 10 नंबर आपके कंप्लीट हो जाएँगे, वो भी चित्र सहित। तो तैयार हैं क्या आप? बिल्कुल। तो एक पेन एक कॉपी उठा लीजिएगा, जो पॉइंट नोट करने वाला होगा नोट कर लेना। हम इस वीडियो में पहले आपको बता देते हैं हम क्या पढ़ाने वाले हैं। 10 से 20 मिनट याद रखेंगे, अच्छी तरीके से वॉच करेंगे, बहुत ही कंसंट्रेशन के साथ। अधूरा ज्ञान खतरनाक होता है। चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। हम आपको पहले दिखाते हैं कि हम क्या पढ़ने वाले हैं। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि यहाँ पर बिना किसी भी चार्जेस के आपको शिक्षा दी जाती है राष्ट्रहित में। हर बहन हर भाई मेरा पढ़ेगा और बढ़ेगा इंडिया। पहले आपको मैं बता देता हूँ इस वीडियो में हम क्या पढ़ाने वाले हैं। देखिएगा, सबसे पहले हम यहाँ पर आपको पूरी तरीके से डिटेल में हम आपको मैप से पढ़ाएँगे, और इसके अलावा देखिए यहाँ से क्वेश्चंस हम करेंगे पूरे, ठीक है। क्वेश्चंस कराने का सिलसिला रहेगा कि कौन से क्वेश्चंस आएँगे और कौन-कौन से क्वेश्चंस आते रहे हैं, ठीक है। तो पहले हम पढ़ेंगे पूरा मैप से, आपको पूरा पढ़ाने की कोशिश रहेगी, ठीक है। तो अच्छी तरीके से पहले चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, फिर हम यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट हम आता है कि भारत में हम पढ़ते समय भारत की स्थिति एवं विस्तार के बारे में जानें। तो यार सिंपल सा फैक्ट याद रखना कि आपको विस्तार समझना होगा कि भारत कहाँ पर स्थित है, क्योंकि वहीं से तो क्वेश्चन बनते हैं। तो सबसे पहला जो दो लाइनें हैं समझिएगा कि अक्षांशीय दृष्टि से भारत की स्थिति उत्तरी गोलार्ध में है। तो क्वेश्चन यही बनता है कि भारत की स्थिति उत्तरी गोलार्ध में या दक्षिणी गोलार्ध में है। तो भारत की स्थिति उत्तरी गोला, उत्तरी गोलार्ध में है तथा देशांतरी जो अगर देखा जाए तो पूर्वी गोलार्ध में है। आप देखिए कैसे, मैं आपको मैप से बताता हूं कि भारत में अगर हम बात करें, पूरे दुनिया को अगर हम बांटें तो पूरे विश्व को अगर हम बांटते हैं तो बीच में जो एक रेखा जाती है ग्लोब पर, उसको जीरो डिग्री इक्वेटर या भूमध्य रेखा कहते हैं। ऊपर वाली उसके रेखा खींची जाती है, यानी अगर बीच से अगर कोई रेखा खींच देते हैं तो हम दो भागों में पृथ्वी बढ़ जाती है। तो दो भागों में हमने पृथ्वी को बांट दिया तो ऊपर हो गया नॉर्थ गोलार्ध और नीचे हो गया दक्षिणी गोलार्ध। ऐसे ही तो मैं कहता था कि एक पृथ्वी को दो भागों में बांट दो, नॉर्थ गोलार्ध यानी उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध हो जाएगा। तो याद रखेंगे कि जब भी हम बीच वाली रेखा को पूछे तो ये होती है विषुवत रेखा, भूमध्य रेखा। जब ऊपर वाली रेखा पूछे तो भारत के बीच से गुजरती है कर्क रेखा। तो भारत कहाँ पर स्थित है यही तो बताने में आया हूँ यहाँ पर। तो भारत स्थित है उत्तरी, उत्तरी गोलार्ध में। और याद रखना है जब देशांतर की स्थिति में डाल देता हूँ तो भारत जो है पूर्वी और उत्तरी गोलार्ध में स्थित है, यानी ये वाला पार्ट जो है स्थित है, इसमें मत मार देना, ठीक है। तो भारत कहाँ पर है सर? भारत है सर आपका उत्तरी गोलार्ध में, वो भी कहाँ पर? पूर्वी दिशा में, ठीक है। कहाँ पर है भारत, कहाँ पर है सर? भारत के अगर पृथ्वी के चार टुकड़े कर दे तो भारत इसमें है या इसमें? तो भारत यहाँ पर है। क्लियर, याद हो गया, फैक्ट हो गया। भारत का दक्षिणतम हिस्सा उष्णकटिबंधीय तथा उत्तरी हिस्सा उपोष्णकटिबंधीय में स्थित है। क्यों? क्योंकि भैया जो रेखा है विषुवत रेखा, वो भारत के समीप से दक्षिण भाग की बात करता है। अब बात आती है कि भैया भारत का अक्षांशीय विस्तार कितना है। भारत का अक्षांशीय विस्तार है गाइस 6 डिग्री 4 मिनट उत्तरी अक्षांश से 37 डिग्री 6 मिनट उत्तरी अक्षांश तक, ठीक है। देशांतरी विस्तार, अब देखो अक्षांश एक शब्द यूज हुआ है, एक देशांतर यूज हुआ है, तो मैं आपको बताना चाहूंगा इसी में समझ लो कि एक पृथ्वी है, पृथ्वी पर जितनी रेखाएं आपकी, ये ईस्ट होता है, ये वेस्ट होता है, यानी पूर्व ये होता है, पश्चिम ये होता है, ऊपर होता है उत्तर और नीचे होता है दक्षिण। जितनी रेखाएं पूर्व पश्चिम होती हैं, खींची जाती हैं, ऐसी पड़ी रेखाएं, उनको हम कहते हैं अक्षांश। क्या कहते हैं? अक्षांश कहते हैं, इसको इंग्लिश में कहते हैं लैटिट्यूड। जितनी रेखाएं आपको ग्लोब पर आप देखते होगे ऐसी खड़ी खड़ी रेखाएं हैं, नॉर्थ टू साउथ यानी उत्तरी गोलार्ध से दक्षिणी गोलार्ध, तो ये रेखाएं होती हैं देशांतरी रेखाएं, ये होती हैं लॉन्गिट्यूड। क्लियर? अब क्लियर हो गया, चलता हूं सारे फैक्ट को क्लियर करूंगा। तो देशांतरी विस्तार कितना है? अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर से सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर तक। तो ये फैक्ट हो गया, इतना नहीं पूछा जाता है। अब पूछा कहां से जाता है ये क्वेश्चन आपको फैक्ट तरीके से मैं बताने वाला हूं। सबसे पहले क्वेश्चन ये आता है कि भारत का जो विस्तार है वो पूर्व से पश्चिम की लंबाई क्या है। भारत का उत्तर से कश्मीर से लेकर दक्षिण में कन्याकुमारी तक विस्तार 3214 किलोमीटर है। यानी जो भारत आपको ये दिख रहा है ना, इसका उत्तर और दक्षिण का जो विस्तार है ना वो कितना है? 3214 किलोमीटर। अभी समझिएगा, मैं आपको फिगर से समझाऊंगा, बड़े फिगर से। पूर्व में अरुणाचल प्रदेश से लेकर, यानी यहां से लेकर ये वाला विस्तार कह रहा है, पूर्व और पश्चिम का कितना विस्तार है? 2933 किलोमीटर। भारत की आकृति चतुष्कोणीय है। अब समझो, पहले कह रहा था भारत का विस्तार दक्षिण से उत्तर तक का विस्तार 3214 किलोमीटर और पूर्व से पश्चिम का लंबाई है 2933 किलोमीटर। समझो इस चीज में क्या कह रहा है, भारत का जो विस्तार है ऊपर जम्मू कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी, यानी ये नॉर्थ उत्तर से दक्षिण की तरफ जो लंबाई है वो 3214 किलोमीटर, और अरुणाचल प्रदेश पूर्व से लेकर पश्चिम तक जो लंबाई है वो कितनी है? 2933 किलोमीटर। दिमाग में बस गया पूरा, तुम्हारे अंदर मैंने दिमाग में सेट कर दिया कि भैया भारत की लंबाई कितनी होती है पूर्व से पश्चिम, उत्तर से दक्षिण। क्लियर हुआ? चलूं आगे। तो यानी फिर से याद करो, उत्तर से दक्षिण लंबाई कितनी है भारत की?
चौदह किलोमीटर ये लिखा है। पूर्व से पश्चिम कितनी लंबाई है? ये है 2933 किलोमीटर। क्लियर हो गया? क्लियर। अब मैं चलता हूं, आपको बता देता हूं कि भैया भारत की जो आकृति है वो कैसी है? चतुष्कोणीय है। चतुष्कोणीय भैया आपको मैप में भी तो दिख रहा होगा, चतुष्कोणीय, चतुष्कोणीय चार कोणीय की बात कर रहा है। देखो आपको दिख रहा है ना, चार कोणीय है ना, दिख रहा है ना, उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम। तो भैया कैसी हो गई? चतुष्कोणीय हो गई। यह क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सातवां बड़ा देश है और जनसंख्या की दृष्टि में सेकंड नंबर पर है, पहले में चाइना है। दो दशमलव चार तीन परसेंट है। मतलब ये क्या है, पूरे विश्व को सौ परसेंट में हम लेते हैं, पूरे विश्व का ये पूछ रहा है कि भारत कितने परसेंट है, तो भारत है दो दशमलव चार परसेंट, याद रखना। और अगर आपसे ये पूछे कि सौ परसेंट में भारत कितना है, तो आपको कितना बताना है, दो दशमलव यानी ढाई परसेंट भारत का परसेंटेज पूरे पृथ्वी में है क्षेत्रफल में। कुल क्षेत्रफल भारत का कितना है? कुल क्षेत्रफल है बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस, दस हजार है ना, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, तो हमने क्या कहा, बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। कितना भाग पूरे पृथ्वी में भारत का भाग है दो दशमलव चार तीन परसेंट। तो क्लियर हो गया फैक्ट पूरा। अब हम चलते हैं अन्य फैक्ट पर। अन्य फैक्ट क्या है हमारे सामने, देखिए भारत का दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट ग्रेट निकोबार द्वीप छह डिग्री चार मिनट। अब देखो यहां से क्वेश्चंस बनेंगे, हम सारे क्वेश्चंस मैप वाले करेंगे जो परीक्षा में आने वाले हैं, जो परीक्षा में आए हुए हैं। सबसे पहले भारत की स्थिति को जानना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अधूरा ज्ञान हमें नहीं पसंद बिल्कुल। सर यहाँ पर बात करते हैं भारत का दक्षिणतम बिंदु जो होता है इंदिरा पॉइंट ग्रेट निकोबार, यानी हम इसको पिग्मेलियन पॉइंट भी कहते हैं, ठीक है। इसका जो है छह डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश पर स्थित है, लेकिन मुख्य भूमि की दक्षिणतम बिंदु आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश कन्याकुमारी तमिलनाडु है, जो इसकी बात कर रहा है। कन्याकुमारी यहाँ है, इंदिरा पॉइंट आपका ग्रेट निकोबार यानी अंडमान निकोबार में है। टेंशन मत लेना, सभी बताऊंगा। क्वेश्चन तो भैया यहाँ से बनता है, कहता है भारत का मानक समय कितना है। भारत का मानक समय है दोस्तों साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर। कौस कैसा, भारत का मानक जो समय है ना, पूर्वी देशांतर आपने देखा होगा उत्तर प्रदेश का इलाहाबाद से गुजरती है रेखा, मिर्जापुर नैनी की बात कर लेते हैं आप लोग, है ना। आपसे जब भी पूछे भारत का मानक समय विश्व के मानक समय से कितना डिफरेंट है, साढ़े पाँच घंटे आगे है। और है कितने डिग्री पर, साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर पर है। कहाँ है, इलाहाबाद के नैनी से भारत का, पूरे भारत का जो टाइम जोन है ना, टाइम जोन, जीएमटी का फुल फॉर्म क्या होता है, ग्रीनविच मीन टाइम, ठीक है। भारत का जो टाइम जोन है इलाहाबाद से ही तय होता है, तो आपको याद रखना है साढ़े बयासी डिग्री। मानक रेखा पर, जो मानक रेखा साढ़े बयासी निकली है ना, देशांतर की बात करता है भाई, देशांतर तो खड़ी रेखा होती है ना, पड़ी रेखा होती है अक्षांश। तो भैया सिंपल सी बात है, मानक रेखा जो है वो कितने राज्यों से गुजरती है, तो क्वेश्चन में क्या आएगा, कितने राज्यों से गुजरती है या कितने राज्यों से गुजरती नहीं है। तो पहले नहीं है के लिए आपको है याद होना चाहिए। तो सुनो, भारत की जो मानक रेखा साढ़े बयासी डिग्री इलाहाबाद से नैनी से गुजरती है तो भैया पाँच राज्यों से गुजरती है। उत्तर प्रदेश एक, मध्य प्रदेश दो, छत्तीसगढ़ तीन, उड़ीसा चार और आंध्र प्रदेश पाँच। पाँच राज्यों से मानक रेखा गुजरती है, जबकि कर्क रेखा आठ राज्यों से गुजरती है। मैं वो भी बताऊँगा। कर्क रेखा हमेशा अक्षांश की बात करता है, देशांतर हमेशा किसकी बात करता है? हमेशा भैया टाइम जोन की बात करता है। भारतीय मानक समय कितना ग्रीनविच से आगे है? साढ़े पाँच घंटे आगे है, ठीक है, याद रखेंगे। अब बात आती है चार पॉइंट इंपॉर्टेंट है। चार पॉइंट इंपॉर्टेंट क्या है? सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि जो साढ़े बयासी डिग्री जो देशांतर था वो देखिए उत्तर प्रदेश से गुजरा था और यहाँ से ऐसे काट दिया। अब गिन लो भाई, उत्तर प्रदेश एक हो गया, छत्तीसगढ़ एक हो गया, क्या छत्तीसगढ़ ले, लेते हैं, देखता हूँ छत्तीसगढ़ एक हो गया, क्या उड़ीसा हो गया, क्या आंध्र प्रदेश हो गया, क्या झारखंड हो गया। तो सबसे पहले आपको मैं बताना चाहूँगा कि उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश और मध्य प्रदेश को और काटेगी, मध्य प्रदेश को और काट रही है, यानी थोड़ा सा मध्य प्रदेश का पार्ट ये आ रहा है। तो पाँच राज्य हो गए। अब हम चलते हैं नेक्स्ट फैक्ट हमारा जो है भारत के अंतिम बिंदु। चार पॉइंट लिख लेंगे फटाफट। भारत का उत्तरी बिंदु कहाँ है? भारत का उत्तरी बिंदु है दोस्तों इंदिरा कॉल लद्दाख वाला क्षेत्र है, सबसे लास्ट पॉइंट उत्तर में। भारत का उत्तरी बिंदु हो गया। दक्षिणतम पॉइंट कहाँ है सर? अंडमान निकोबार की बात करता है, इंदिरा पॉइंट, जिसको पिग्मिलियन पॉइंट भी कहते हैं। पूर्वोत्तर बिंदु कहाँ है सर? पूर्वोत्तर बिंदु दोस्तों है अरुणाचल प्रदेश में। अरुणाचल प्रदेश को नेफा नगर के नाम से जानते हैं। क्या सर? नेफा नगर के नाम से जानते हैं। और इसमें है हमारा किबिथू। क्वेश्चन में आया कि किबिथू कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में है। कौन सा पूर्वी बिंदु है भारत का? किबिथू है। कौन सा दक्षिणतम बिंदु है? इंदिरा पॉइंट या पिग्मिलियन पॉइंट। उत्तरम बिंदु कौन सा है? इंदिरा कॉल लद्दाख में जम्मू कश्मीर का क्षेत्र है। पश्चिमी बिंदु कौन सा है? पश्चिमी बिंदु दोस्तों ये वाला है, क्योंकि देखिएगा हमेशा याद रखना है कि हमेशा उत्तर आपका ऊपर होता है, दक्षिण आपका नीचे होता है और पूर्व आपका इधर होता है और वेस्ट यानी पश्चिम इधर होता है। तो पश्चिमी बिंदु यहाँ पर होगा गुजरात में। पश्चिमी बिंदु यानी कहाँ पर है? गुजरात में है, गौरा माता ये वाला हो जाएगा। ठीक है, हो गया क्लियर। अब हम एक और फैक्ट देख लेते हैं। भारत का दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट भूमध्य रेखा से 876 किलोमीटर दूरी पर है। पहले इंदिरा पॉइंट का नाम पिग्मिलियन पॉइंट था अथवा पायरस पॉइंट के नाम से जाना जाता था। तीन नाम है, पिग्मिलियन पॉइंट, पायरस पॉइंट और इंदिरा पॉइंट। कहाँ पर है? अंडमान निकोबार में। कैसा है? दक्षिणतम पॉइंट है। कितना दूर है? 876 किलोमीटर दूरी पर है। अब बात करते हैं फैक्ट पर, इंपॉर्टेंट फैक्ट। इंपॉर्टेंट फैक्ट मैंने आपको बताया पहले से ही, एक बार ये और रिपीट हो गया, कोई बात नहीं। भारत का मानक समय साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर इलाहाबाद के नैनी से है। कितने हैं राज्य? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, यानी पाँच राज्य हैं। तो ये आपको मैंने बता दिया, ठीक है। अब हम चलते हैं यहाँ पर फैक्ट पर। फैक्ट क्या है? फैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। लास्ट के दो फैक्ट देखेंगे और फिर करेंगे क्वेश्चन। भारत के कितने राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है? पहला क्वेश्चन बनता है। भारत के कितने, कौन सा राज्य निम्नलिखित में से कर्क रेखा के मध्य में नहीं आता है? ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसके लिए आपको है वाला पहले याद रखना है। कैसे? भारत की कर्क रेखा गुजरती है, पूरे विश्व में कर्क रेखा बीचों बीच से गुजरती है, यहाँ से जिसमें भारत भी आ जाता है। तो भारत पूर्वी और उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। आपको पता होना चाहिए कि जब भारत विषुवत रेखा के ऊपर स्थित है तो कर्क रेखा गुजरना तो भैया लाजमी होगा। तो मैं कहूँगा भारत के बीचों बीच से कर्क रेखा गुजरती है और ये कितने राज्यों से होकर गुजरती है? ये आठ राज्यों से होकर गुजरती है। मैंने ट्रिक भी बताई थी, मित्र पर गमछा झार, मित्र पर गमछा झार। मैंने कहा था मित्र पर गमछा झार, मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और झारखंड। अब कैसे याद करोगे? मैंने आपको बता दिया है। पहला गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। तो ये आठ राज्य हैं, ये आठ राज्य हैं जो कर्क रेखा के बीचों बीच गुजरते हैं। कर्क रेखा पृथ्वी पर कहाँ है? कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ में है, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ में है। मकर रेखा पृथ्वी पर कहाँ है? साढ़े तेईस डिग्री ये भी है, लेकिन ये साउथ में है। ठीक है, अब हम चलते हैं एक और लास्ट फैक्ट देखते हैं फटाफट। क्या देखते हैं? लास्ट फैक्ट देखते हैं भारत के परिदेश से और फिर करेंगे क्वेश्चंस। भारत के कितने देश पड़ोसी सीमा, अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगाते हैं? भारत की सीमा सात पड़ोसी देशों से लगता है। बचपन में एमबीए किया आपने, खूब अच्छी तरीके से ट्रिक देखी होगी। बचपन में एमबीए किया, एमबीए किया, बांग्लादेश, चाइना, पाकिस्तान, नेपाल और क्या है, म्यांमार है, एमबीए, भूटान है, एमबीए किया, ए अफगानिस्तान। ठीक है, सारे हो गए। तो अब देखो सातवां सात देश हैं तो अफगानिस्तान, नेपाल, चाइना, भूटान, म्यांमार और बांग्लादेश को छूती है। अब क्वेश्चन में ये आता है कि भैया ये बताओ कि भारत का सबसे ज़्यादा किसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है? तो बांग्लादेश जो है ना, बांग्लादेश, बांग्लादेश से घिरा हुआ तीन तरफ से वो एकमात्र राज्य है त्रिपुरा। तो क्वेश्चन यही बन गया कि एकमात्र भारत का राज्य कौन है जो बांग्लादेश को तीनों तरफ से, बांग्लादेश जो है उसको घेरे हुए तीन तरफ से, तो वो है त्रिपुरा राज्य। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन आपसे ये बनेगा कि सबसे ज़्यादा अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगाने वाला राज्य जो है देश कौन सा है? चार हज़ार छियानवे किलोमीटर बांग्लादेश के साथ लगती है सबसे ज़्यादा, और सबसे कम लगती है उत्तर में कहाँ पर, अफगानिस्तान के साथ, तो 106 किलोमीटर मात्र लगती है। किसके? अंतर्राष्ट्रीय सीमा। ये हो गए दो क्वेश्चन और एक्स्ट्रा में। और लास्ट पॉइंट है दो कि लक्षद्वीप अरब सागर में तथा अंडमान निकोबार द्वीप समूह बंगाल की खाड़ी में स्थित है। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, पिछली बार ये क्वेश्चन आया था। क्वेश्चन आया था कि लक्षद्वीप कहाँ पर है, अरब सागर में या बंगाल की खाड़ी में? तो समझो मेरे भाई क्या है पॉइंट कि लक्षद्वीप हमेशा याद रखना, ये भारत का चित्र है, ये पूर्व है, ये आपका पश्चिम है, ये पश्चिम है, ये पूर्व है। पूर्व में आपको याद रखना है कि बंगाल की खाड़ी बी होती है, बंगाल की खाड़ी के साथ यहीं पर आपका अंडमान निकोबार होता है, और ये अरब सागर होता है। अरब सागर के साथ आपको याद रखना है कि अरब सागर में लक्षद्वीप होता है। हमेशा याद रख लेना कि जितनी भी नदियां गिरती हैं बंगाल की खाड़ी में वो के भी के सभी डेल्टा बनाती हैं। जितनी भी पश्चिम में गिरती हैं नदियां, नर्मदा, ताप्ती, लूनी, माही, घग्गर, ये कोई डेल्टा नहीं बनाती हैं, ये सभी अरब सागर में गिरती हैं। तो क्वेश्चन क्या बना मेरा, अरब सागर के साथ कौन है? अरब सागर के साथ है लक्षद्वीप, और बंगाल की खाड़ी के साथ कौन है? बंगाल की खाड़ी के साथ है आपका अंडमान निकोबार। ठीक है, अंडमान निकोबार।
जितनी भी पूर्व में नदियाँ गिरती हैं, बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं, वो क्या बनाती हैं? डेल्टा बनाती हैं, जैसे गंगा, ब्रह्मपुत्र, कावेरी। जितनी भी नदियाँ पश्चिम में गिरती हैं अरब सागर में, वो क्या बनाती हैं? एस्चुरी बनाती हैं, लेकिन डेल्टा नहीं बनाती हैं, वो सभी अरब सागर में गिरती हैं। क्वेश्चन में ये पूछा जाए कि नर्मदा, लूनी, माही, घग्गर ये कहाँ गिरती हैं? अरब सागर में। क्या ये डेल्टा बनाती हैं? नहीं बनाती हैं। लवण नदी कौन सी है? लवण नदी या नमकीन वाली नदी कही जाती है लूनी नदी को, याद रखेंगे, ठीक है। तो सारे पॉइंट क्लियर हो गए। अब हम चलते हैं, तो हमारा क्या पॉइंट बना? लक्षद्वीप अरब सागर में है यहाँ पर, और अंडमान निकोबार द्वीप समूह कहाँ है? बंगाल की खाड़ी में यहाँ पर है। दोनों फैक्ट इंपॉर्टेंट हो गए, और लास्ट का दो पॉइंट यही बचा है, केवल बस यही बचा है, इतना देख लो। और श्रीलंका मन्नार की खाड़ी और पाक जलसंधि से अलग होता है। तो कभी भी क्वेश्चन में आए कि पी ए एल के ये पाक होता है, नहीं तो पाकिस्तान वाला लगा लो। आपसे पूछे भारत और श्रीलंका किससे अलग होता है, हमेशा याद रखना पाक स्ट्रेट और मन्नार की खाड़ी दो से अलग होता है। पिछली बार क्वेश्चन ये भी था, ठीक है। अब बात आती है एक और ले देख लेते हैं, भारत और पाकिस्तान के बीच रेड क्लिफ है और भारत और चाइना के बीच में कौन सी रेखा स्थित है? मैकमोहन रेखा स्थित है। सारे पॉइंट क्लियर हो गए। एक पॉइंट और आपको मैं बताना चाहता हूं, फिर क्वेश्चन पर चलता हूं, ये सारे क्वेश्चंस हैं। एक पॉइंट और बताना चाहता हूं कि भारत की जब बात हुई है तो भारत में सबसे ज़्यादा मैंने आपको बताई अंतर्राष्ट्रीय लगाती है चार हज़ार छियानवे किलोमीटर बांग्लादेश। लेकिन सबसे ज़्यादा तटीय रेखा किसकी है? सबसे बड़ी तटीय रेखा है दोस्तों किसकी है? गुजरात की है। गुजरात की सबसे ज़्यादा तटीय रेखा है, आपको याद रखना है गुजरात में कांडला बंदरगाह, जुआरी बंदरगाह भी स्थित है। इस वीडियो को आपको दो तीन बार रिवाइज करके इसको जो है एग्जाम को क्रैक कर जाना है, ठीक है। सारे जोग्राफिकल पॉइंट भी क्लियर हो जाएंगे और साथ ही साथ क्या हो जाएंगे, मैप वाले क्वेश्चन भी हो जाएंगे, ठीक है। भारत में बिहार के सापेक्ष हम पूरा मैप से आपको सॉल्व करवा देंगे क्वेश्चन और हर तरीके का क्वेश्चन बता देंगे कि एग्जाम में किस तरीके से क्वेश्चन आएगा, ठीक है। टेंशन लेने की बात नहीं है। क्वेश्चन था पिछली बार कि भारत में बिहार के सापेक्ष जम्मू कश्मीर और गोवा की स्थिति क्या है, समझिएगा इस चीज़ को और लगाइए आंसर। भाई जब मैप आपने देखा होगा तो मैंने अभी पूरे वीडियो में मैप चलाया है, क्या ध्यान से मैप देखा है? ये गलती रही आपकी, ठीक है, गलती रही आपकी कि नहीं रही? अब मैं आपको बताता हूँ कि बिहार के सापेक्ष जम्मू कश्मीर और गोवा की स्थिति क्या है। तो मैं आपको बताता हूँ कि भारत की, मैं पहले आपको ऐसे ही मैप बना के दिखाता हूँ। भारत की बात करें तो मैप तो मेरे से बन जाता है, थोड़ा बहुत ख़राब बनता है। बिहार दोस्तों यहाँ पर है, बिहार के सापेक्ष जम्मू कश्मीर, अच्छा जम्मू कश्मीर तो यहाँ पर है, बिहार यहाँ पर है। जम्मू कश्मीर जाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? हमें पता है कि हमेशा नॉर्थ ऊपर होता है, हमें पता है कि ये पूर्व इधर होता है, हमें पता है कि सर यहाँ पर क्या होता है, दक्षिण होता है, और हमें ये पता है कि यहाँ पर क्या होता है सर, पश्चिम होता है, ठीक है। मैंने कुछ हिंदी में लिख दिया, कुछ इंग्लिश में लिख दिया, तो इसको हम कर दे रहे हैं पूर्व कर दे रहे हैं, इसको हम कर दे रहे हैं उत्तर कर दे रहे हैं, ठीक है। तो याद रखो कि जब बिहार से मैं इधर जाऊँगा तो हम क्या जाएंगे, उत्तर की तरफ जाएंगे, तो उत्तर और इधर निकलेंगे तो ये पश्चिम भी है, उत्तर और पश्चिम। तो जब भी हम जाएंगे जम्मू कश्मीर की तरफ तो हम पहले उत्तर और पश्चिम की तरफ जाएंगे और फिर गोवा गोवा तो भैया यहाँ पर है ना, गोवा तो भैया यहाँ पर है, तो पहले हम उत्तर पश्चिम की तरफ गए और फिर हमें गोवा तरफ जाना है। तो हम देख रहे हैं कि भैया उत्तर पश्चिम की तरफ गए हैं तो फिर भाई दक्षिण पश्चिम की तरफ आना पड़ेगा कि नहीं आना पड़ेगा? आपको सर बिल्कुल आना पड़ेगा, ऑप्शन नंबर थ्री के साथ चला जाएगा। क्यों? क्योंकि भैया पूछ रहा है वो बिहार के सापेक्ष जम्मू कश्मीर, बिहार के सापेक्ष जम्मू कश्मीर और गोवा, यही तो पूछा है। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ चित्र में, ये चित्र बना है, बिहार में यहाँ हूँ और बिहार के सापेक्ष जम्मू कश्मीर और बिहार के सापेक्ष गोवा। अब बताओ, अब तो समझ गए ना क्यों? क्योंकि मैंने आपसे ये कहा है कि ये होता है पूर्व, ये होता है उत्तर, ये होता है दक्षिण और ये होता है पश्चिम। बिहार यहाँ था, बिहार को यहाँ पर ले गया ऐसे करके, तो बिहार मैंने यहाँ पर जम्मू कश्मीर गया, तो ये क्या हो गई? उत्तर और पश्चिम। ठीक है, एक चीज़ निकल कर आ गई उत्तर और पश्चिम। अब जाना है गोवा, गोवा भैया ये है ना, गोवा जाना है, तो ये क्या हो गया? पश्चिम और दक्षिण। तो ये पश्चिम और दक्षिण, तो एक पश्चिम दक्षिण निकला, एक उत्तर पश्चिम। तो अब देखना उत्तर पश्चिम और पश्चिम दक्षिण वाला कोई ऑप्शन है? उत्तर और पश्चिम और पश्चिम और दक्षिण या दक्षिण पश्चिम, कोई बात नहीं, एक ही बात तो है ना। Option number three is right answer हो जाएगा। क्लियर हो गया? तो इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं आपके। अब दूसरा क्वेश्चन देखते हैं भाई। दूसरा क्वेश्चन ये है, चलो अब की बार मैप ही दे देते हैं आपको, सामने मैप दिया है, अब देख के लगा देना, गलत मत करना। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य जम्मू कश्मीर का पड़ोसी राज्य है? उत्तराखंड, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हिमाचल प्रदेश या उत्तर प्रदेश। तो भैया जी मैं बात करूं आपसे कि देखो जम्मू कश्मीर की बात कर रहा है, राजस्थान यहाँ पर है, क्या जम्मू कश्मीर से लग रहा है? नहीं लग रहा है, राजस्थान वाला पार्ट कट गया। जम्मू कश्मीर यहाँ पर है, उत्तर प्रदेश कभी कहीं लग रहा है? उत्तर प्रदेश तो यहाँ पर है, यहीं खत्म हो जाता है, तो जम्मू कश्मीर से लग नहीं रहा, तो ये भी कट गया। क्या उत्तराखंड लग रहा है? उत्तराखंड यानी उत्तरांचल वाला पार्ट थोड़ा सा यह बाद में उत्तराखंड हो गया था, तो ये बताओ उत्तराखंड ये वाला लग रहा पार्ट? आप कहोगे सर उत्तराखंड तो इतनी दूर है, बीच में तो हिमाचल प्रदेश पड़ रहा है, ये भी नहीं लगेगा, तो बचा तो हमारा सी, तो सी वाला तो आंसर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि भाई देख लो ना आसानी से, हिमाचल प्रदेश लग रहा है, मैं पूछूं आपसे, बिल्कुल लग रहा है ये हिमाचल प्रदेश। मैं आपसे पूछूं पंजाब लग रहा है? बिल्कुल पंजाब लग रहा है, ये देखो आप पंजाब लग रहा है यहाँ पर, बिल्कुल लग रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी के साथ ही जाएगा, दिक्कत वाली बात ही नहीं है। ये क्वेश्चन पिछली बार का है। नेक्स्ट वन की बात करें, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट हमारे स्क्रीन पर यह है, जब कोई, ये देखिएगा पिछली बार क्वेश्चन आया था, पिछली बार के पिछली बार क्वेश्चन का है, जब कोई व्यक्ति ट्रेन द्वारा अहमदाबाद से केरल की यात्रा करता है तो वह अनेक सुरंगों को पार करता है, यह सुरंगें पर्वत में स्थित है। मैंने आपसे क्या कहा, जब भी कोई व्यक्ति करे, जब भी कोई व्यक्ति क्या कर रहा है, अहमदाबाद से, अहमदाबाद कहाँ पर है, अहमदाबाद सर गुजरात का पार्ट होगा, और कह रहा है केरल, केरल तो यहाँ पर है, कर रहा है तो यहाँ पर जो है अगर इतने में करेगा तो ये बताओ, ये तो पूर्वी घाट है, ये पूर्वी दिशा है तो पूर्वी घाट, और ये कहाँ है, ये है सर पश्चिमी घाट, तो पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट तुम बताओ यहाँ पर कर रहा है क्या, तो मैं कहूँगा यहाँ तो नहीं कर रहा है, तो पूर्वी घाट तो कट गया। मैं कहूँगा सर जब केरल की तरफ कर रहा है, केरल में कर रहा है, तो वो पश्चिमी घाट होगा कि नहीं होगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। मैंने आपको सही तरीके से बताया है, जब भैया गुजरात से गुजरात से केरल की तरफ कोई यात्रा कर रहा है, अहमदाबाद से केरल की तरफ यात्रा कर रहा है, तो ये वाला जो पार्ट है ना, ये वाला पार्ट, ये सर पश्चिमी घाट है, केरल में ही हमारी शांति घाटी है और ये जैव विविधता वाला वही पार्ट है आपका। अब एक और क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है इस बार, क्या पूछ सकता है, ध्यान दीजिएगा। कह सकता है उत्तर प्रदेश के सापेक्ष, उत्तर प्रदेश के सापेक्ष राजस्थान, ध्यान दीजिएगा, उत्तर प्रदेश के सापेक्ष राजस्थान और आंध्र प्रदेश कहाँ पर है? तो आंसर लगाना होगा आपको पूर्व उत्तर लगाना है, या आपको लगाना होगा पश्चिम दक्षिण लगाना है। बताओ, दो ही में बताओ। हमने कहा उत्तर प्रदेश के सापेक्ष राजस्थान और आंध्र प्रदेश, तो उत्तर प्रदेश के सापेक्ष राजस्थान जाएगा वो पश्चिम में जाएगा, और उत्तर प्रदेश के सापेक्ष आंध्र प्रदेश जाएगा वो दक्षिण में जाएगा। तो सिंपल सी बात है, पश्चिम और दक्षिण ही तो होगा। अगर पूछ लेता यहाँ पर बिहार के सापेक्ष महाराष्ट्र, तो इधर चला जाता, तो इधर कौन सी होती, ये उत्तर हो जाता, ये दक्षिण हो जाता, तो मैं कह देता यहाँ पर क्या, यहाँ पर पश्चिम हो जाता, मैं कह देता पश्चिम और दक्षिण हो जाता, पश्चिम और दक्षिण हो जाता। कह देता कोई बिहार के सापेक्ष अगर महाराष्ट्र यात्रा करता है तो वो किस दिशा में यात्रा कर रहा, तो आंसर हो जाएगा दक्षिण पश्चिम या पश्चिम दक्षिण, क्योंकि यही तो बीच में पड़ रहा है, इसी के बीच में तो आ रहा है। समझो इस चीज को। अब बात कर रहे हैं नेक्स्ट वन की। तमिलनाडु के क्वेश्चन है पिछली बार का, तमिलनाडु के निकटवर्ती राज्य कौन से हैं? केरल, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश, केरल, गुजरात और कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, गोवा और कर्नाटक, गोवा, कर्नाटक और केरल। बताइएगा। तो भाई साहब यहाँ पर राइट आंसर जो जाएगा ना वो ऑप्शन नंबर फर्स्ट के साथ जाएगा। देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, मैं इसको छोटा कर देता हूँ जिससे क्वेश्चन भी आपका बना रहे। क्वेश्चन तो नहीं बना रहेगा क्योंकि तमिलनाडु सबसे नीचे मिलेगा। तो मैं आपको बता देता हूँ, ध्यान से देखिएगा, हमारे पास क्या है, मैंने क्या आंसर मारा है, ए मारा है, यानी के मारा है, के मारा है और ए मारा है, के के ए, के के ए याद रखना, केरल, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश, के के ए है ना, के के और ए। तमिलनाडु के जो सटे राज्य हैं वही हमें लेने हैं। तो भैया तमिलनाडु की बात कर लेते हैं, देखते हैं भाई तमिलनाडु की बात हुई, तमिलनाडु, तमिलनाडु से एक के इंपॉर्टेंट है तो के तो मिल गया, तमिलनाडु से एक के इंपॉर्टेंट ये वाला है के मिल गया, और तमिलनाडु से एक ये लगा है के, यानी ए ए लगा है तो आंध्र प्रदेश भी मिल गया। और कोई राज्य मिल दिख रहा है आपको तमिलनाडु से लगा? केरल लगा है, कर्नाटक लगा है, आंध्र प्रदेश लगा है, बाद बाकी तो सब इधर उधर हो गए ना, ऊपर ऊपर हैं। तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि तमिलनाडु से लगने वाले जो राज्य हैं ना वो सर कौन से हो जाएंगे, केरल, कर्नाटक और Andhra Pradesh. Option number A is right answer. Next one की बात करें, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट स्क्रीन पर ये रहा, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। कह रहा है गांधी धाम गुजरात का रहने वाला, मैं एक चित्र भी बना लेता हूँ यहाँ पर, गांधीधाम गुजरात यहाँ पर है कोई, माना कि गुजरात का रहने वाला पहले भोपाल मत ये यहाँ पर है और मध्य प्रदेश यहाँ पर है। ध्यान दीजिएगा, मध्य प्रदेश यहाँ पर है और आंध्र प्रदेश आपको यहाँ पर है। मैं एग्जैक्ट नहीं बता रहा हूँ, लेकिन आपको मैप में अभी बताऊँगा। आंध्र प्रदेश जाना चाहता है, देखो पहले गुजरात का है व्यक्ति कोई, पहले जाना चाहता है भोपाल, तो भोपाल जाने के लिए क्या करेगा, भोपाल जाने के लिए क्या करेगा, भोपाल जाने के लिए वो पहले ऐसे जाएगा। भोपाल जाने के लिए वो ऐसे जाएगा, तो यानी ये वाला पार्ट क्या है सर, ये है पूर्व है, तो वो पूर्व जाएगा पहले, और फिर आंध्र प्रदेश जाना चाहता है, आंध्र प्रदेश, फिर आंध्र प्रदेश जाएगा तो वो फिर पहले जाएगा पूर्व, फिर जाएगा दक्षिण, तो पहले पूर्व जाएगा फिर दक्षिण दिशा में जाएगा, तो ऑप्शन नंबर मुझे लग रहा है ए इज राइट आंसर होना चाहिए। भाई पूर्व दिशा में जाएगा और फिर दक्षिण में जाएगा, भाई पहले जा रहा है भोपाल में, पहले जा रहा है भोपाल में और फिर जा रहा है वो आंध्र प्रदेश, है ना, Telangana part, option number A हो जाएगा। क्यों हो जाएगा अब मैं बताता हूँ आपको। वो था गुजरात में, देखो ध्यान से, वो था गुजरात में, ठीक है, वो था गुजरात में, और याद रखना है वो गुजरात में था, गुजरात में था, वो जाना चाहता है, पहले गया मध्य प्रदेश में और मध्य प्रदेश से जाना चाहता है आंध्र प्रदेश में, तो वो मध्य प्रदेश में जाने के लिए वो किधर जाएगा, पहले पूर्व में जाएगा और फिर आंध्र प्रदेश जाने के लिए वो किधर जाएगा, दक्षिण में जाएगा। तो सिंपल सी बात तो साहब मैंने यही तो कही आपसे कि पहले पूर्व में जाएगा और फिर कहाँ जाएगा सर, पहले पूर्व में जाएगा फिर दक्षिण में जाएगा। ऑप्शन नंबर जाएगा सर ए के साथ, समझ गए ना सब, बहुत बढ़िया, मजा आ रहा हो ना तो लाइक कर देना। अगर मैं आपसे एक और क्वेश्चन पूछ लूँ, कोई व्यक्ति राजस्थान से, कोई व्यक्ति राजस्थान से पहले जाना चाहता है, पहले जाना चाहता है यूपी और बाद में जाना चाहता है जम्मू कश्मीर, तो क्या आंसर होगा, तो क्या आंसर होगा बताएँ। पहले जाता है वो यूपी जाता है और फिर जाता है जम्मू कश्मीर, तो क्या होगा, पूर्व होगा तब उत्तर हो जाएगा। पहले राज, उत्तर प्रदेश जाता है राजस्थान से, पूर्व हो गया, और फिर वो जाता है हिमालय की तरफ जम्मू कश्मीर, फिर क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। और यही अगर मैं कह देता फिर वो मध्य प्रदेश जाता तो यहाँ उत्तर हट जाता दक्षिण हो जाता। समझ रहे, याद रखेंगे ना, याद ये रखना है कि ये एरो है ना, ये एरो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या ये एरो बहुत इंपॉर्टेंट है। ऊपर जाए तो नॉर्थ लगा देना उत्तर, नीचे जाए दक्षिण लगा देना साउथ, इधर जाए ईस्ट लगा देना और इधर जाए वेस्ट लगा देना। ये पूर्व होता है, ये पश्चिम होता है, ये दक्षिण होता है, ये उत्तर होता है। चलता हूँ आगे का क्वेश्चन लेता हूँ, थोड़ा ब्लर होगा लेकिन कोशिश करना। नई दिल्ली में रहने वाला व्यक्ति कोई पहले भोपाल मध्य प्रदेश जाता है, फिर झारखंड भ्रमण करना चाहता है, उसकी यात्रा किस दिशा में पहले होगी? बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। थोड़ा सा एनालिसिस करो बिना फिगर के। मैं फिगर को बताता हूँ आपको, देखिएगा फिगर को मैं आपको बताता हूँ। एक नॉर्मल फिगर ले लिया मैंने, कहा कि दिल्ली का रहने वाला आदमी है, राजस्थान के इधर दिल्ली है ना बगल में, दिल्ली का रहने वाला आदमी है, वो पहले मध्य प्रदेश जाता है।
भाई मध्य प्रदेश जाने के लिए आपको पता है कि दिल्ली वाला जो आदमी है ना, दिल्ली यहाँ पर, और दिल्ली के लिए अब वो डायरेक्ट कहाँ आएगा सर? यहाँ आएगा। मध्य प्रदेश तो सर यहाँ पर है, गुज-, गुजरात के बिल्कुल पूर्व में है ना, तो यहाँ पर है ना। तो आप याद रखो क्या है कि सबसे पहले वो आएगा कहाँ पर? दक्षिण आएगा, सबसे पहले दक्षिण आएगा, और फिर जाना चाहता है कहाँ पर, फिर बाद में वो रांची झारखंड जाना चाहता है। तो दक्षिण वाले कितने ऑप्शन हैं? पूर्व वाला गलत हो गया, पश्चिम वाला गलत हो गया, तो हमारे पास बचा बी और सी। तो यार याद रखो मेरे भाई, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर झारखंड होता है ना, झारखंड आपका इधर होता है पूर्व में, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। अब सुनो पहले क्या कह रहा है, दिल्ली का रहने वाला आदमी है, भोपाल जाता है पहले, यानी मध्य प्रदेश जाता है, फिर झारखंड जाता है। अब मैं देख लेता हूं मैप में, दिल्ली का आदमी है, दिल्ली का आदमी है, भोपाल पहले जाता है, दिल्ली का आदमी है, भोपाल पहले जाता है, ठीक है, भोपाल पहले जाता है, तो आंसर क्या हो जाएगा? पहली वाली वाली में दक्षिण हो जाएगा। और फिर वो जाता है झारखंड, ये देखो झारखंड जा रहा है, तो अब ये बताओ झारखंड में रांची है, तो इधर पहले गया था दक्षिण हो गया, अब तुरंत इधर मुड़ गया, तो मैंने कहा था इधर वाली जो ईस्ट होती ना, ये तो पूर्व हो जाएगा ना, तो पूर्व की तरफ ही तो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी में ही तो ये दिया है, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, बहुत बढ़िया। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। चलता हूँ नेक्स्ट वन की तरफ, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट लेता हूँ। हमारे देश के मानचित्र, हमारे देश के मानचित्र में झारखंड कहाँ पर स्थित है? क्वेश्चन याद है किसी को? आया वो क्वेश्चन है। उड़ीसा के उत्तर में, छत्तीसगढ़ के दक्षिण पूर्व में, उत्तर प्रदेश के पश्चिम में। हर बहन, हर भाई, हर गृहिणी से बस इतना कहना चाहूँगा कि वीडियो अगर अभी भी बात कर रहे हो ना, आप उनसे बेटर हो जो वीडियो को बीच में छोड़ के चले गए हैं। आप बहुत बेटर हो, क्योंकि समझने के लिए ब्रेन चाहिए और ब्रेन आपके पास है। ठीक है ना साहब? तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपना शहर मुझे ज़रूर बताएं अगर आप नए हैं, सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि यहाँ पर बहुत ही कम ऐसे प्लेटफॉर्म हैं, टीचर सभी अच्छे होते हैं मेरे भाई, लेकिन हम चाहते हैं हर गरीब बच्चा पढ़े, हर गरीब बच्चा, उसके लिए पेड कोर्स अलग ना हो। पेड कोर्स के लिए क्या हो जाता है कि बच्चे नहीं खरीद पाते हैं, और हमने इस मुहिम में स्टार्ट करा जिसमें बहुत सारे लाखों परिवारों ने भरोसा यहाँ जताया, मिलियंस परिवारों ने यहाँ पर हमें सपोर्ट किया। मैंने आपसे कहा है, ज़िंदगी भर ये कहा है कि मैं एक पैसा न लूँगा, ना इसके लिए कभी आगे ऐसा होगा, और मैं आवाज़ भी उठाता रहूँगा उन टीचर्स के लिए जो ऐसा धंधा करते हैं, याद रखेंगे, जिसमें आपका साथ हमें चाहिए। हमारे देश के मानचित्र में झारखंड कहाँ पर स्थित है? तो राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए। कैसे? उड़ीसा के उत्तर में मैंने मारा है ना, मैं आधा मानचित्र दिखाता हूँ आपको। झारखंड आपका यहाँ पर है और उड़ीसा के उत्तर में आपका हो जाएगा, क्योंकि उड़ीसा के उत्तर में ही तो है, उड़ीसा के पश्चिम की बात, दक्षिण की बात तो मैं कर नहीं रहा हूँ। तो राइट आंसर जाएगा भैया ऑप्शन नंबर ए के साथ चला जाएगा। एक और लेता हूँ, कह रहा है सर गुरप्रीत पहली बार रेलगाड़ी से नई दिल्ली से चेन्नई गया। नई दिल्ली आपको पता है कहाँ पर है? नई दिल्ली आपको पता है ना? नई दिल्ली से चेन्नई गया। चेन्नई का तमिलनाडु वाला क्षेत्र है क्या? यानी दक्षिण में जाएगा पक्का। नई दिल्ली से चेन्नई गया और रेलगाड़ी यात्रा के दौरान किस नदी को पार करने की संभावना नहीं है? आप सभी को पता होना चाहिए कि सभी जो भारत की नदियाँ हैं, गोदावरी, कृष्णा, नर्मदा, ये सभी दक्षिण भारत में आपको यहाँ पर मिल जाती हैं, ठीक है। नर्मदा आपको यहाँ गिर जाती है, कृष्णा गोदावरी यहाँ पर मिल जाती है, गंगा भी यहाँ पर गिर जाती है। लेकिन आपको याद याद रखना होगा कि गंगोत्री से निकलने वाली नदी जो होती है वो यहीं से मुड़ के यहीं पर निकल जाती है, ब्रह्मपुत्र के साथ विश्व का सुंदरबन डेल्टा सबसे बड़ा बनाती है। तो राइट आंसर जाएगा गंगा के साथ। गंगा यहाँ पर काटेगी नहीं मेरे भाई, याद रखना है कि दिल्ली से कोई जाएगा तो आप जानते हो कि दिल्ली से अगर कोई इधर जाएगा तो क्या फ़र्क पड़ता है, गंगा नदी तो निकल ही गई ना, इसको कोई काट ही नहीं पाएगा, बाद बाकी सारी नदियाँ कट जाएंगी यहाँ से, सारी नदियाँ पार करेगा गुरप्रीत, है ना। तो गुरप्रीत कह रहा, यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है कि गुरप्रीत कौन सी नदी को काटेगा नहीं, कौन सी नदी को पार नहीं करेगा। तो गंगा ही को नहीं पार करेगा क्योंकि गंगा सीधी निकल जाएगी वहीं पर, दिल्ली, दिल्ली आने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, वो तो सीधी निकल जाएगी सर, है ना, और गिर जाएगी बंगाल की खाड़ी में। नेक्स्ट वन की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट हमारे स्क्रीन पर ये रहा। क्या है क्वेश्चन? निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किस राज्य की कोई, किस राज्य की कोई समुद्री सीमा नहीं है? गुजरात, राजस्थान, गोवा, महाराष्ट्र। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जल्दी से बताएंगे फटाफट। मैंने आपसे कहा भारत के एक ऐसा मात्र राज्य, आप सभी से उम्मीद है कि लाइक तो मिल ही जाएगा मेरे भाई, इतना तो प्यार आप दे ही सकते हैं। लाइक ज़रूर करें जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है। वीडियो को रात के 12 बजे तक मैं बनाता रहता हूँ, आपको पता है सुबह से लेकर रात के 12 बजे तक यहाँ पर वीडियोज़ का सिलसिला थमता नहीं है, फ्री ऑफ कास्ट। तो राइट आंसर जाएगा सर ऑप्शन नंबर टू। सबसे बड़ी अगर समुद्री यहाँ पर सीमा पूछे, तटीय रेखा पूछे तो गुजरात हो जाएगा। राजस्थान एक ऐसा पार्ट है जहाँ पर केवला देव, सांबर झील, बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं। लावड़ी आपका प्रमुख त्यौहार जो मिलता है गुजरात में, ठीक, महाराष्ट्र में, ठीक है। गुजरात में आपका गिर राष्ट्रीय उद्यान है जहाँ पर एशियाई शेर मिलते हैं, ठीक है, याद रखेंगे। राजस्थान की पार्ट की बात करें तो देखिएगा यहाँ पर ये जैसलमेर इलाका, ये सर आपका कैसा पार्ट है? ये सर आपका एक कैसा पार्ट है, यहाँ पर, यहाँ पर सर एक ऐसा पार्ट है जो आपका बात करता है मरुभूमि का, एक यहाँ पर मरुस्थल का, ठीक है। फिलहाल बात करेंगे यहाँ पर दोस्तों, ये बताओ कि अब आपने सारे क्वेश्चंस को किया, अब हमें बस ये बताइएगा कि यहाँ पर आपने एंजॉय कितना किया सेशन को। अब मैं एक और आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ कि आप, आपका नाम जो भी है, कोई आप बहन है, कोई भाई है, आप जो वीडियो देख रहे हैं, आपसे क्वेश्चन मैं पूछता हूँ इस मैप से, आप गोवा के सापेक्ष, आप गोवा के सापेक्ष पंजाब पहले जाते हैं, गोवा के सापेक्ष पंजाब जाते हैं और फिर आप जाते हैं, सुनिएगा ध्यान से, गोवा के सापेक्ष आप पहले पंजाब जाते हैं, फिर आप जाते हैं बिहार।
अब बताओ आपकी स्थिति क्या होगी, किस दिशा में पहले गति करते हैं आप और लास्ट में किसमें गति करते हैं। गोवा के सापेक्ष आप पहले पंजाब जाते हैं, फिर जाते हैं बिहार, तो पहले कौन सी दिशा में गति करी, दूसरे कौन सी दिशा में गति करी, ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो वीडियो को लाइक करें दोस्तों, बहुत मेहनत लगी है मैप को सेट करने में, सारी नॉलेज आपके दिमाग में सेट करने में बहुत ही कम समय लगा है, क्योंकि आप हैं brilliant, you are great, you are unique. आप सभी के माता पिता को मेरा एक बार जय हिंद, वंदे मातरम उनको इसलिए करता हूँ क्योंकि उनकी वजह से आप यहाँ तक प्लेटफॉर्म पे आए हैं। वंदे मातरम, आदाब, सत श्री अकाल, जय महाकाल, इंकलाब जिंदाबाद। मस्त रहिए, आबाद रहिए, कभी भी किसी से कंपेरिज कंपैरिजन मत कीजिएगा, जैसे भी हैं आप बेस्ट हैं। You are unique, you are great, you are brilliant boy and girl. जय हिंद, वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद।